सद्गुरू सोशल मीडिया से दूसरा सवाल आरियन सेन ये पूछ रहे हैं कि शारेरिक, मानसिक और आध्यात्मिक कल्यान के लिए पुरुष का सीमन कितना महत्वपूर्ण है? क्या अपने सीमन को बरबात करना हमें आध्यात्मिक रूप से नुकसान पहुचा सकता है? देखिए आप जानते हैं कि आपकी शारेरिक मौजूदगी का अधार सीमन या वीर है आप चाहे पुरुषों या महिला आपके शरीर को बनाने के लिए जिम्मेदार सामगरियों का पचास प्रतिशत ये है है ना हमारे पास चमडी है हमारे पास चमडी के ऊपर की कोशिकाए ह हमारे पास बाल है हमारे शरीर के अनेक पहलू है आप जानते हैं दिल गुर्दा लिवर वेगर वेगर अपने आप में इन सारी कोशिकाओं की कुछ न कुछ शम्ताएं हैं लेकिन सीमन के शम्ता का इस्तर जबरदस्त है ये एक पूरा नया जीवन बना सकता है आज आप जिन्हें आप सीमन या वीरे कह रहे हैं तो योग संस्कृति में हम इसे वीरे कहते हैं वीरे को हम वज्र भी कहते हैं जिसका अर्थ है स्थिर्ता या हीरा जो सबसे कठोर चीज है तो मानव शरीर में वीरे को वज्र की तरह समझा जाता है जिसका अर्थ है कि अगर आप इस से शक्तिशाली चीजों में से एक है, तो इसका उप्योग करने का मतलब ये है, कि आप इसका उप्योग बच्चे पैदा करने के लिए कर सकते हैं, ये एक तरीका है, खेर ये सवाल इसलिए आया क्योंकि आप इसका उप्योग हॉस्टल की चादर को बरबाद करने में कर रहे ह ठीक है? अगर आप इसका इस तरह से उप्योग कर रहे हैं, तो आप मजबूर हैं, आप जो कर रहे हैं, वो कर रहे हैं ये कोई ऐसी बात नहीं है जिस पर नैतिकता के आधार पर कोई राय बनाई जाए सवाल ये है कि कोई किस हद तक मजबूर होकर कुछ कर रहा है लेकिन क्या इस शरीर की किसी भी चीज को एक दूसरे स्तर पर काम करने के लिए बिल्कुल केवल सीमन ही नहीं, इस शरीर की हर चीज को रुपांतरित किया जा सकता ہے देखिए, मान लीजिए, अगर मैं आप सभी को सूप बनाने की सामगरी दूँ, आप सभी को एक जैसी सामगरी दूँ, तो क्या आपको विश्वास है कि आप सभी लोग एक जैसा सूप बनाएंगे? नहीं, आप 500 प्रकार के सूप बनाएंगे, हलाकि सामगरी एक ही है, यही हम सब के साथ इस समय हो रहा है, हम सभी बुन्यादी रूप से एक ही सामगरी से बनें, लेकिन देखिए कि हम एक दूसरे से कितने अलग है, क्योंकि सूप अलग है, तो अगर मैं आपको सूप बनाने क सामगरी दूँ, तो आप या तो अच्छा सूप बनाएंगे, या बेकार सूप बनाएंगे, ये इस बात पर निर्भर करता है, कि आप ये काम कितना जानते हैं, है न, तो ठीक ऐसा ही हर चीज के साथ होता है, केवल सीमन के साथ ही नहीं, अपने मन और शरीर के हर आयाम को आ ये ही उर्जा, दिखिए, लोग शाब्दिक अर्थ लेते हैं, लेकिन अगर आप किसी विशेश चीज, जैसे तौचा के उपर की कोशिका को पैदा करना चाहते हैं, तो शरीर इस पर उर्जा खर्च करेगा, पर अगर आप सीमन की एक कोशिका को पैदा करना चाहते हैं, त तो शरीर बहुत अलग स्तर की उर्जा खर्च करेगा, इसे वेग्यानिक रूप से सिद्ध किया जा सकता है। तो जब आप इसमें इतनी सारी उर्जा खर्च कर रहे हैं, तो सुभाविक है कि इसमें एक शमता है। लेकिन क्या आप में उसे खोजने की काबलियत है, क्या आप वो खोज करना जानते हैं, क्या ऐसा करने के लिए आप के पास साधना और मार्क दर्शन है, ये एक प्रश्ण चिन है। क्या आप